हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे budecort 0.5 mg respules के बारे में। इस रेस्पुल का यूज सांस की कमी और घबराहट के सिम्टम्स को रोकने के लिए किया जाता है। ये एक स्टेरॉयड है और इसे प्रिवेंटर के रूप में माना जाता है। इसके साथ ही आपको एक फास्ट एक्टिंग रिलीवर की भी नीड होगी, क्योंकि यह मेडिसिन पहले से शुरू हुए अस्थमा के अटैक को रोक नहीं सकती। आइए जानते हैं कि अस्थमा के इलाज में कैसे काम करती है। ये रेस्पुल एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन है जो आपके फेफड़ों में सूजन और इन्फ्लेमेशन को कम करके रोकता है। ये मेडिसिन पहले से शुरू हुए अस्थमा के अटैक को नहीं रोकती, लेकिन इसके सिम्टम्स को रोकती है, जैसे कि छाती में टाइटनेस, घबराहट, सांस की कमी और खांसी। इससे आपको अपने डेली लाइफ वर्क को आसानी से और सेल्फ कॉन्फिडेंस के साथ करने में हेल्प मिलती है। इसे प्रिस्क्राइब तरीके से लेते रहें, भले ही आपको कोई सिम्टम्स ना हो, क्योंकि इस मेडिसिन को अपना पूरा इफेक्ट दिखाने में कुछ हफ्ते लग सकते हैं। इसे अचानक बंद करने से सिम्टम्स वापस आ सकता है। अब बात करते हैं इसे किस तरह यूज़ करना चाहिए। आपके डॉक्टर आपको बताएंगे कि इस रेस्पुल को कितनी बार यूज़ करना चाहिए। ये इम्पोर्टेंट है कि आप अस्थमा को इफेक्टिव ढंग से कंट्रोल करने के लिए इम्पोर्टेंट मिनिमम डोज लें। इस मेडिसिन का इफेक्ट कुछ दिनों के बाद दिखने लग सकता है। ये मेडिसिन तभी इफेक्टिव होती है जब इसे रेगुलरली से लिया जाए, इसलिए इसे लेते रहें भले ही आपके सिम्टम्स खत्म हो जाएं। इसे लेना बंद करने से आपका अस्थमा और भी खराब हो सकता है। इसे अचानक अस्थमा अटैक को रोकने के लिए यूज नहीं करना चाहिए। अगर अस्थमा का अटैक होता है तो अपने क्विक रिलीविंग इनहेलर रिलाइवर का यूज़ करें। इस मेडिसिन से बेनिफिट पाने के लिए यह इंश्योर करना इम्पोर्टेंट है कि आपका इनहेलर टेक्निक सही हो, अदरवाइज यह उतनी अच्छी तरह से काम नहीं करेगा। अगर बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट की, तो इसके सबसे नॉर्मल साइड इफ़ेक्ट में गले में इरिटेशन, निगलने में कठिनाई और मुंह या फिर गले में फंगल इन्फेक्शन हो सकता है। यदि आपको ये साइड इफेक्ट होते हैं तो इसे लेना बंद ना करें और अपने डॉक्टर से बात करें। आपको अपने मुंह और गले को पानी से धोकर या फिर इनहेलर का यूज़ करने के बाद अपने दांतों को ब्रश करके इन सिम्टम्स को रोकने में हेल्प कर सकते हैं। इसके अलावा इससे कुछ सीरियस साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं। यदि आप इनके बारे में टेंशन में हैं तो इसके बारे में डॉक्टर से बात करें। अगर आप इस मेडिसिन का यूज़ कर रहे हो तो धूम्रपान करने से बचें। ये रेस्पुल लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि, कि आपको टीबी, मुंह या फिर गले में कोई इन्फेक्शन या लीवर डिजीज है। इसे लेते टाइम आपको इन्फेक्शन होने का खतरा ज़्यादा हो सकता है, इसलिए सर्दी और फ्लू वाले लोगों से दूर रहें। यदि आप इस रेस्पुल का लंबे टाइम तक यूज़ करते हैं तो यह हड्डियों को कमज़ोर और आंखों को नुकसान पहुंचा सकता है, इसलिए आपको बोन डेंसिटी और आई प्रेशर के लिए टेस्ट की नीड हो सकती है। अगर आप प्रेग्नेंट हैं या ब्रेस्ट फीडिंग करा रही हैं तो इस मेडिसिन को लेने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर पूछें कि आपके लिए सेफ है या फिर नहीं। तो बस इतना ही। तो अगर आप लोग को ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.